है बिम्स्टेक। बिम्स्टेक आपका उन्नीस सौ सत्तानवे में बना, headquarter इसका ढाका में, सात कंट्रीज की मेंबर है। इसको याद रखने की ट्रिक आप इस तरह से रख सकते हैं, बिम्स्टेक के पहले आप पांच वर्ड पकड़ लीजिए, तो एक तो पांच कंट्री ये हो गया, ठीक है, एक बी से हो गया बांग्लादेश, आई से हो गया आपका इंडिया, एम से हो गया आपका म्यांमार, ठीक है, B M I S, S से हो गया आपका श्रीलंका, टी से हो गया थाईलैंड, तो ये बिम्स्ट हो गया। इसके अलावा भूटान और नेपाल और जोड़ दो, तो ये सात कंट्री हो गए बिम्स्टेक के। और इसका चौथा बिम्स्टेक समिट हुआ था 2018 में नेपाल में, पांचवा हुआ था, पांचवा होगा मतलब 2022 में Colombo. Food and agriculture organisation 1945 में बना, headquarter है इसका रोम इटली में, एक सौ सत्तानवे मेंबर है, डायरेक्टर जनरल है क्यू डॉग्यू चाइना के, ठीक। आसियान, इसमें 10 देशों का समूह है ये, उन्नीस सौ सड़सठ में बना है आसियान, headquarter इसका जकार्ता इंडोनेशिया में, सेक्रेटेरिएट है मतलब। फाउंडिंग मेंबर इसमें पांच थे, इंडोनेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, मलेशिया और थाईलैंड। इन्होंने आसियान डिक्लेरेशन को साइन किया था, पांच थे ये, ध्यान रखें। इस समय आसियान में दस है, ठीक है, दस कौन कौन से हैं उसके लिए आप एक ट्रिक याद रख सकते हैं, B P L, B P L T V mimics, M I M C S, ठीक है। तो बी से हो जाएगा आपका कौन सा, ब्रुनेई, पी से हो जाएगा फिलीपींस, एल से हो जाएगा लाओस, टी से हो जाएगा थाईलैंड, वी से हो जाएगा वियतनाम, फिर एम से हो जाएगा आपका मलेशिया, आई से हो जाएगा इंडोनेशिया, एम से हो जाएगा म्यांमार, सी से हो जाएगा कंबोडिया और एस से हो जाएगा आपका सिंगापुर। तो बीपीएल टीवी मिमिक्स याद रखिएगा, आसियान देशों को याद रखने की ट्रिक। कोलंबिया इसका दसवां मेंबर बना था उन्नीस सौ निन्यानवे में, इंडिया इसका मेंबर नहीं है आसियान का, लेकिन इंडिया ने आसियान के साथ एक फ्री ट्रेड एरिया कर रखा है, साइन किया था फ्री ट्रेड एरिया में, इसको क्या बोलते हैं, A I F T A, आइफ्टा, ठीक है। इसका साइन हुआ था 2003 में बाली इंडोनेशिया में, फाइनल एग्रीमेंट 2009 में हुआ और फाइनली इफेक्टिव हुआ 2010 से। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन यानी कि एपेक उन्नीस सौ नवासी में बना, कैनबरा ऑस्ट्रेलिया में, headquarter है इसका सिंगापुर में, 21 मेंबर है इसके, इंडिया मेंबर नहीं। यूनेस्को 1945 में बना, पेरिस में इसका headquarter है, एक सौ तिरानवे मेंबर। ओपेक 1960 में बना, इसका headquarter है वियना में। ओपेक के पांच फाउंडिंग मेंबर थे, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia और वेनेजुएला। इसकी पोजीशन चेंज होती रहती है, कुछ लोग छोड़ते रहते हैं, कुछ लोग आते जाते रहते हैं, मतलब ओपेक। अभी प्रेजेंट में तेरह मेंबर हैं, लेटेस्ट ऑफिशियल साइट से चेक किया हुआ है हमने। Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Venezuela, Libya, UAE, Algeria, Nigeria, Gabon, Angola, Equatorial Guinea और कॉन्गो। कॉन्गो इसका न्यूएस्ट मेंबर है, मतलब सबसे लेटेस्ट में ओपेक को किसने ज्वाइन किया, कॉन्गो ने। कतर ने ओपेक को छोड़ दिया था 2019। OECD 1961 में बना, पेरिस में इसका headquarter है, अड़तीस कंट्री है। ओईसीडी का अड़तीसवां मेंबर था कोस्टारिका, इंडिया इसका मेंबर नहीं है। आईएमएफ का इंडिया फाउंडिंग मेंबर था, ध्यान रखिएगा। 1945 में बना था, वॉशिंगटन डीसी में इसका headquarter है, मेंबर कंट्री है 190। आईएमएफ का 190वां देश यानी कि one ninetieth country to join IMF, वो कौन सा है? एंडोरा, ठीक है। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ को ब्रेटन वुड्स ट्विन्स भी कहा जाता है और इंडिया इसका फाउंडर मेंबर था, ध्यान रखना। चीफ इकोनॉमिस्ट गीता गोपीनाथ है और डायरेक्टर जनरल इस समय आईएमएफ की क्रिस्टालिना जॉर्जीवा बुल्गारिया की। IAEA international atomic energy agency, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में बना, headquarter इसका वियना ऑस्ट्रिया में, मेंबर कंट्री एक सौ तिहत्तर, इंडिया भी इसका मेंबर है, ठीक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक उन्नीस सौ छियासठ में बना, headquarter इसका मनीला फिलीपींस में, अड़सठ देश हैं इसमें टोटल मेंबर, इंडिया भी इसका मेंबर है एशियन डेवलपमेंट बैंक। आरसीईपी 2012 में इसका establishment हुआ और इसमें फाइनली साइन कब हुआ था? 15 नवंबर 2020 को, ठीक है। 2012 के आसियान समिट में इसकी बात हुई थी आरसीईपी की, ठीक, तो ये तभी स्टैब्लिश किया गया था। आरसीईपी के इसमें 15 देश हैं, एक तो 10 आसियान वाले, वही बीपीएल टीवी मिमिक्स वाले, ठीक, और उसके अलावा 5 और देश हैं। कौन कौन से 5 देश हैं आपके? ऑस्ट्रेलिया और उसके बगल वाला पड़ोसी न्यूजीलैंड, चाइना, जापान और साउथ कोरिया। 15 टो, टोटल देश है इसमें। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन इनमें उन्नीस सौ मतलब उन्नीस सौ उन्नीस में बना था, headquarter इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में, मेंबर कंट्री एक सौ सत्तासी, director general Guy Ryder British है। सार्क बना था उन्नीस सौ पचासी में, headquarter है इसका काठमांडू नेपाल, आठ कंट्री है इसकी। बचपन से आप ये ट्रिक सुनते आ रहे होंगे, एमबीबीएस पेन, मतलब बचपन जब से आपने तैयारी करना चालू किया वो वाला बचपन, ठीक है। तो एमबीबीएस पेन है इसका, आठ कंट्री को याद रखने की ट्रिक ये सार्क की, ठीक। India Brazil South Africa dialogue forum IBSA 2003 में स्टैब्लिश हुआ था। इंडिया ब्राजील और साउथ अफ्रीका तीन कंट्री हैं। आर्कटिक काउंसिल जो है, आर्कटिक काउंसिल उन्नीस सौ छियानवे में बना, नॉर्वे में है इसका सेक्रेटेरिएट, आठ मेंबर कंट्री है इसके, मतलब वही आर्कटिक सर्किल जहाँ पे उसके बगल वाले जितने कंट्री हैं, कनाडा हो गया, डेनमार्क हो गया, Finland, Iceland, Norway, Russia, Sweden और यूनाइटेड स्टेट्स। ये नाटो, वार्सा पैक्ट, ये सब जो उस टाइम की लड़ाई थी कोल्ड वॉर की, मतलब यूएस पूरा लीड करता था नाटो को और रशिया लीड करता था वार्सा पैक्ट को, मतलब दो गुंडे थे उस टाइम। ये जो है नाटो वाले को लीड कौन करता था? रशिया, वो यूएस, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट रहता है। वार्सा पैक्ट तो खैर खत्म ही हो गया है। उन्नीस सौ उनचास में बना था ये नाटो, headquarter है इसका ब्रसेल्स बेल्जियम में, सेक्रेटरी जनरल है इसके जेंस स्टोल्टनबर्ग, सॉरी स्टोल्टेनबर्ग, ये नॉर्वे के हैं। तीस कंट्री हैं टोटल इसके मेंबर। नॉर्थ मैसेडोनिया मार्च 2020 में लेटेस्ट मेंबर है जिसने नाटो को ज्वाइन किया, मतलब तीसवां मेंबर कौन सा है नाटो का? नॉर्थ मैसेडोनिया, ठीक है। गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल उन्नीस सौ इक्यासी में बनाया गया, headquarter इसका रियाद सऊदी अरेबिया में। Gulf council, Gulf corporation council यानी कि जीसीसी, इसको याद रखने की एक ट्रिक है क्यूबोक्स, ठीक है। छह देश हैं इसमें। क्यू से हो गया आपका कुवैत, सॉरी क्यू से हो गया कतर, यू से हो गया यूएई, बी से हो गया बहरीन, ओ से हो गया ओमान, के से हो गया कुवैत और एस से हो गया सऊदी अरेबिया। छह देश है गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल के। headquarter कहाँ पर? रियाद में है, ध्यान रखना ये चीज। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम एक सौ, सॉरी, उन्नीस सौ पैंसठ में ये बनाया गया, न्यूयॉर्क में इसका headquarter है। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट आईसीसी 2002 में बनाया गया, ये हेग नीदरलैंड में इसका headquarter है और 123 कंट्री है इसमें। ये बहुत ज़रूरी है न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, अभी लेटेस्ट चर्चा में भी थी। सितंबर 2021 में इसको ज्वाइन किया था बांग्लादेश ने छठे मेंबर के तौर पे। छः मेंबर हैं इस समय एनडीबी में, ध्यान रखना, बाकी ऑब्जर्वर है, मेंबर टोटल छः ही हैं। 2015 में बनी थी, headquarter इसका है चीन में। प्रेसिडेंट इस समय कौन है? मार्कोस प्राडो ट्रोइजो, जो कि ब्राज़ील के हैं, ठीक है। छः मेंबर कंट्री कौन से हैं आपके? एक तो ब्रिक्स वाले, क्योंकि ब्रिक्स की तो बैंक है ये, तो ब्रिक्स वाले हो गए, यानी कि Brazil, Russia, India, China, South Africa, और बांग्लादेश अभी छठा देश है जिसने मेंबरशिप ली सितंबर 2021 में। वोटिंग शेयर का पैटर्न बताइए जरा जल्दी से कमेंट करके, न्यू डेवलपमेंट बैंक का किसका वोटिंग ज़्यादा है या सबकी बराबर है, जल्दी से बताइए। United Nation Economic and Social Commission for Asia and Pacific UNESCAP उन्नीस सौ सैंतालीस में बना, headquarter है बैंकॉक थाईलैंड में, तिरपन कंट्री है, इंडिया भी इसका एसोसिएट मेंबर है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन उन्नीस सौ इक्यानवे में बना, headquarter है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, मेंबर कंट्री एक सौ तिहत्तर, इंडिया भी इसका मेंबर है। Interpol international criminal police organisation 1923 में बना था इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस कमीशन के तौर पे। फिर 1956 में ये अपना प्रेजेंट नेम पा पाया इंटरपोल, ठीक है। इसका headquarter कहाँ? फ्रांस में है, ये लियोन फ्रांस में है इंटरपोल का। एक सौ चौरानवे देश हैं इसके सदस्य, इंडिया भी मेंबर है इंटरपोल का, ध्यान रखिएगा ये, ठीक है। ये क्या है? वर्ल्ड की लार्जेस्ट पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल, ये Interpol. Asia Pacific Broadcasting Union, इसका एबीयू है, ये उन्नीस सौ चौंसठ में बनाया गया, दो सौ छप्पन मेंबर है उनहत्तर कंट्री में। ऑल इंडिया रेडियो और डीडी ऑफ जो इंडिया है, ये मतलब दूरदर्शन जो है इंडिया का, वो इसमें शामिल है, ठीक है।
एससीओ यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि शंघाई सहयोग संगठन 2001 में ये बनाया गया, ठीक है। मुख्यालय इसका चाइना में है, सेक्रेटरी जनरल इस समय व्लादिमीर नोरो है, आठ मेंबर है टोटल मिला के। अच्छा देखिए, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन से पहले एक था शंघाई फाइव, ठीक है, वो म्यूचुअल सिक्योरिटी एग्रीमेंट था ये पाँच देशों के बीच में, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan. उन्नीस सौ छियानवे में इन सबने मिलकर बनाया शंघाई फाइव, ठीक है, पाँच देशों का ऑर्गेनाइजेशन था। फिर इसमें 2001 में शंघाई जो फाइव था, इसमें इनके लीडर्स और प्लस उज्बेकिस्तान ने मिलके फाइनली एससीओ बना दिया, ठीक है। एससीओ चार्टर 2002 में साइन हुआ और फाइनली 2003 से फोर्स में है। एससीओ के आठ कंट्री हैं जो मेंबर हैं, ठीक है। उनको याद करने की ट्रिक आप एक देख सकते हैं, ट्रक केपीआई, मतलब की परफॉर्मेंस इंडिकेटर ऑफ ट्रक, इस तरह से कुछ बना के याद रख सकते हैं, अदरवाइज आप आठ नाम ही याद रख लीजिए। टी से हो जाएगा तजिकिस्तान, आर से हो जाएगा रशिया, यू से उज्बेकिस्तान, सी से चाइना, के से कजाकिस्तान, ठीक है। फिर एक के से आपका हो जाएगा किर्गिस्तान, पी से पाकिस्तान और फिर इंडिया। बताइए इंडिया और पाकिस्तान ने एससीओ को कब ज्वाइन किया? देखिए छोटी छोटी ट्रिक याद रखने से क्या होता है कि मान लीजिए जरा सा भी शब्द याद आ जाए तो एटलीस्ट वहाँ एग्जाम में कम से कम ये तो हो सकता है कि मान लो ऐसे ऑप्शन दिए हो जहाँ पे आर से स्टार्ट ही ना हो रहा हो, तो कई बार एलिमिनेशन मेथड में काम आते हैं ये सब चीज़ें। फिर आपका है यूरोपियन यूनियन, उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ ये, जो मास्ट्रिच ट्रीटी, ट्रीटी थी उस वही एक फाउंडेशन ट्रीटी थी यूरोपियन यूनियन की, ठीक है। headquarter इसका कहाँ पे? ब्रसेल्स बेल्जियम में है। इस समय ईयू में, सॉरी ये हाँ यूरोपियन यूनियन में 27 कंट्री, क्योंकि ब्रिटेन ने एग्जिट कर दिया इससे, यूनाइटेड किंगडम जो है 2020 में इससे चला गया। जल्दी से कमेंट करके बताइए यूरो जोन में कितने कंट्री हैं और शेंजन एरिया में कितने कंट्री, यूरो जोन में कितने कंट्री और शेंजन एरिया में कितने कंट्री, जल्दी से बताइए। एशिया यूरोप मीटिंग उन्नीस सौ छियानवे में इस्टेब्लिश हुई और बैंकॉक थाईलैंड में इस समय तिरपन मेंबर है, इंडिया भी इसका मेंबर। आई ओ आर ए यानी कि इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन उन्नीस सौ सत्तानवे में बनी है ये और headquarter इसका अभी मॉरिशस में है, तेईस कंट्री है, इंडिया भी है इसका। फ्रांस, फ्रांस जो है इसका तेईसवां देश, तेईसवां मेंबर बना था आई ओ आर ए का दो हज़ार बीस। एशिया कॉपरेशन डायलॉग 2002 में इस्टेब्लिश हुआ, कुवैत सिटी में इसका सेक्रेटेरिएट है, चौंतीस कंट्री है, इंडिया भी है इसमें। यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन 2015 में इस्टेब्लिश हुआ, एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर कहाँ पे? मॉस्को रशिया में है। पाँच कंट्रीज के मेंबर है, ठीक है। कौन कौन से पाँच कंट्री मेंबर है? आर्मीनिया हो गया, बेलारूस हो गया, कजाकिस्तान हो गया, किर्गिज हो गया और रशिया हो गया। देखिए थोड़ी तबीयत सी खराब है, हालाँकि मैं किसी भी तरह से एनर्जी कम नहीं होने दे रहा हूँ, लेकिन लगातार बीच बीच में कुछ कुछ दिक्कत हो जाती। खैर नेक्स्ट है अपना SASEC, South Asia sub regional economic cooperation, 2001 में बना, headquarter इसका मनीला में है। सात मेंबर कंट्री है सासेक की, ठीक है। South Asia sub regional economic corporation, Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Myanmar, Nepal और श्रीलंका, ठीक है। यहाँ पे क्या चीज कर सकते हैं, एक ट्रिक लगा सकते हैं, B B I N M M S. B B I N से क्या हो जाएगा भैया, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, ठीक है, और नेपाल। एम एम एस से क्या हो जाएगा, मालदीव्स, म्यांमार और श्रीलंका। इस तरह से याद रख सकते हैं चाहे तो। एग्जाम में कई बार ये ट्रिक एलिमिनेट करने में काफ़ी मदद करती है। म्यांमार ने इसको 2017 में ज्वाइन किया था। OECD वाला भी हम लोग देख चुके हैं, उन्नीस सौ इकसठ में बना, पेरिस में headquarter है इसका, अड़तीस मेंबर है। कोस्टा रिका इसका अड़तीसवां मेंबर है, इंडिया मेंबर। AIIB मतलब कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, उन्नीस सॉरी दो हज़ार सोलह में बनी है, चाइना में headquarter है इसका, 103 मेंबर कंट्री। इंडिया भी इसका मेंबर है, ध्यान रखिएगा AIIB का, ठीक है। और इसका प्रेसिडेंट कौन है, मिस्टर जिन लिकुन, ये भी चाइनीज़ है, ठीक है। उसके बाद अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक, इसमें हाईएस्ट वोटिंग परसेंटेज है नाइजीरिया का, ये ध्यान रखिएगा। 1964 में बना था ये, headquarter इसका अबिजान कोट, आइवरी कोस्ट में है ये। बयासी मेंबर नहीं, इसके बयासी नहीं है, अस्सी मेंबर है इसके कंट्री, ध्यान रखना ये। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ये 1961 में बना, headquarter रोम इटली में है। और इतना याद रखिए बस, फालतू को, को नहीं। यूएनईपी 1972 में बनाया गया, headquarter इसका नैरोबी केनिया में है, ठीक है। इंगर एंडरसन इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। जहाँ जरूरी है वो मैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर या डायरेक्टर जनरल पढ़ दे रहा हूँ, बाकी आप एक बार देख सकते हैं यहाँ पे, अदरवाइज जब मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले बता रहा हूँ बस। यूएनएफपीए यानी कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड उन्नीस सौ उनहत्तर में बना, headquarter न्यूयॉर्क सिटी, ठीक है। यूनिसेफ 1946 में बना, न्यूयॉर्क में headquarter है इसका। वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन 1975 में बना, स्पेन मैड्रिड में headquarter है, एक सौ उनसठ कंट्रीज हैं इसके में। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन 1950 में बना और headquarter इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, एक सौ सत्तासी कंट्री है इसमें, ठीक है। यूनिडो ये उन्नीस सौ छियासठ में बना और वियना इसका, वियना मतलब ऑस्ट्रिया में इसका headquarter. आईटीयू यानी कि इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन अठारह सौ पैंसठ में बना, जिनेवा में इसका headquarter. इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन 1948 में बना, लंदन यूके में इसका headquarter है, एक सौ चौहत्तर कंट्री देश हैं, ठीक है। और इंडिया इसका सबसे अर्लीस्ट मेंबर था। ICAO international civil aviation organisation 1944 में बना, headquarter Montreal Canada में, एक सौ तिरानवे कंट्री। आईपीसीसी 1988 headquarter है Geneva Switzerland. World Economic Forum, World Economic Forum 1971 में बना और स्विट्जरलैंड में इसका headquarter. International court of justice 1945 में बना, हेग नीदरलैंड में headquarter है इसका। अच्छा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की आपने कई सारी रिपोर्ट देखी होंगी, बताइए कौन कौन सी लेटेस्ट आती रहती है हमेशा, बहुत ज़्यादा पॉपुलर रिपोर्ट कौन कौन सी है W E F. Non align movement 1961 Belgrade में ये स्टार्ट हुआ था, स्टैब्लिश हुआ था और जकार्ता इंडोनेशिया में headquarter है। 120 कंट्रीज समय मेंबर कंट्री हैं। ये उस टाइम की बात है जब कोल्ड वॉर में के टाइम पे ये नाटो और वार्सा पैक्ट ये सब बहुत उछल कूद कर रहे थे, एक तरफ यूएसए एक तरफ रशिया, और तो इंडिया ने मतलब अपना एक अलग ही वो पकड़ा, एक अलग ही भौकाल में रहा नॉन अलाइन कि हम भैया किसी से नहीं अलाइन करेंगे, जब जिससे मन करेगा हमारा इंटरेस्ट होगा तब करेंगे। तो ये वही है नॉन अलाइन मूवमेंट की, मतलब ऐसा नहीं कि किसी जो है पक्ष में अगर नाटो या यूएस ने कुछ बोला तो हम उसी को जो है सपोर्ट करें, ऐसा कुछ नहीं है। इशू के हिसाब से बात करेंगे, हम किसी से अलाइन नहीं करेंगे, बस यही एक इसका फॉर्मेशन था मेनली। 1961 में बेलग्रेड में यूगोस्लाविया प्लस जो है इंडिया के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, यूगोस्लाविया के प्रेसिडेंट जोसिप ब्रोज टीटो, इजिप्ट के प्रधानमंत्री गमल अब्दुल नसीर और घाना के प्रधानमंत्री क्वामे नक्रुमा, ठीक है, और इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट सुकर्णो, इन सबने मिलकर बनाया था नैम। ऑस्ट्रेलिया ग्रुप या ऑस्ट्रेलिया समूह 1985 में बना था, तिरालीस देश हैं इसके सदस्य, इंडिया भी इसका वो है मेंबर कंट्री। ये जो ऑस्ट्रेलिया ग्रुप है एक इनफॉर्मल एसोसिएशन है, इसके जो कंट्री जितने भी मेंबर कंट्री हैं, मेनली ये यही रहता है कि भैया एक्सपोर्ट पे कंट्रोल किया जा सके ताकि जो प्रोलिफरेशन यानी कि उसके फैलाव का जो रिस्क है केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स का, उनको कम किया जा सके। नेक्स्ट है इसमें एमटीसीआर, इसका भी मेंबर कंट्री है भारत देश, उन्नीस सौ सत्तासी में बना, 35 कंट्री इसके मेंबर हैं। भारत ने दो हज़ार सॉरी भारत ने 2016 में इसको ज्वाइन किया था, ठीक है। और एमटीसीआर ये बनाया गया था उन्नीस सौ सत्तासी में जी सेवन कंट्री के द्वारा, ठीक। एमटीसीआर का मतलब कुल मिला के मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम है ये, और जो मिसाइल होती है करीबन 500 किलोग्राम लोड तक और 300 किलोमीटर रेंज तक, इनको कंट्रोल करता है ये। न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप 1974, भारत इसमें शामिल नहीं है, 48 देश हैं टोटल मिला के। जी सेवन उन्नीस सौ पचहत्तर में बनाया गया, सात कंट्री आप देख लीजिए, US, Germany, Japan, United Kingdom, Canada, Italy और फ्रांस। इसमें चाइना नहीं है जी सेवन में, ठीक है। जी ट्वेंटी, जी सेवन में इंडिया भी नहीं है, ये भी ध्यान रखिएगा। जी ट्वेंटी में इंडिया है, उन्नीस सौ निन्यानवे में बना और इसके बीस कंट्री ये ध्यान रख सकते हैं, इंडिया है जरूर याद रखिएगा, बाकी बीस कंट्री आप पढ़ सकते हैं एक बार। अच्छा, जी ट्वेंटी में चाइना है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, इंडिया भी है।
इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक 1975 में बना, headquarter जेद्दा में है, सत्तावन देश हैं इसमें, इंडिया नहीं है इसमें, ठीक है। बाल्टिक कंट्री किसको किसको बोलते हैं? ई एल एल, यानी कि इस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया, ठीक है। तो ये बाल्टिक सी को सराउंड करती हैं, इनको बोलते हैं Baltic country. International committee of red cross अठारह सौ तिरसठ की है ये, जिनेवा headquarter है इसका, इतनी पुरानी कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्ड उन्नीस सौ सैंतालीस का है, जिनेवा में headquarter है, ठीक है। एमनेस्टी इंटरनेशनल उन्नीस सौ इकसठ की है ये, headquarter है इसका लंदन में। और फिर ये आईरीना, ठीक है, इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी 2009 में बनी, अबू धाबी में इसका मुख्यालय है। कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लीजिए। नॉर्डिक कंट्री, नॉर्डिक कंट्री में किसको किसको बोलते हैं? डेनमार्क, फिनलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे और स्वीडन, ठीक है। प्लस जो ऑटोनोमस टेरिटरी है फेरो आइलैंड की और ग्रीनलैंड की, और प्लस ऑटोनोमस जो रीजन है ये एलैंड आइलैंड का, इन सबको मिला के नॉर्डिक कंट्री बोला जाता है। तो नॉर्डिक कंट्री क्या हो गया? एनएसडी, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क और एफआई, फिनलैंड, आइसलैंड और plus autonomous territory Faroe Island की, ग्रीनलैंड की और प्लस आइलैंड आइलैंड की। ओपीसीडब्ल्यू उन्नीस सौ सत्तानवे में बना, हेग में इसका headquarter, इंडिया इसका मेंबर है एक सौ तिरानवे मेंबर के साथ। World wide fund for nature W W F उन्नीस सौ इकसठ में बना, headquarter इसका स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल 1909 में बनी, इसका मुख्यालय दुबई में है, ये जरूर ध्यान रखना। आईसीसी क्रिकेट क्रिकेट जो लोग देखते हैं उनको ये मैक्सिमम चीज़ें नहीं पता रहती हैं, ठीक है, वो वो वाला नॉलेज बहुत रखते हैं, रन कितने बनाइए। इसका headquarter दुबई में है, ये कई बार आ चुका है क्वेश्चन। एक और चीज़ है आईसीसी के साथ इस समय खास क्या कि भैया इसमें पहली इंडिपेंडेंट फीमेल डायरेक्टर बनाया गया है किसको? पेप्सिको की इंदिरा नूई को, ठीक है। क्रिकेट के लिए तो हाईएस्ट गवर्निंग बॉडी है ये आईसीसी। इसके बाद है आईयूसीएन 1948 में स्टैब्लिश हुआ, स्विट्जरलैंड में इसका headquarter है, 170 से ज़्यादा कंट्री में इसके मेंबर है। International council on monument and sites, ठीक है, स्मारक और स्थल पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद 1945 में बना, पेरिस में इसका headquarter है, ठीक। उसके बाद है ये आईएफएडी, कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष उन्नीस सौ सतहत्तर में बना, रोम इटली में headquarter. ये लेटेस्ट में भी बहुत चर्चा में आया था। एक फाइव आइज कंट्री है और एक ऑकस, ये जरूर आप याद रखिएगा। फाइव आइज कंट्री में ये क्या है, एक इंटेलिजेंस अलायंस है ये, यूएस है, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, ध्यान रखिए ये US, UK, Australia, Canada, New Zealand, ये सब फाइव आई कंट्री। और ये भी आ सकता है कि उकूसा जो एग्रीमेंट है ये किससे रिलेटेड है, ये फाइव आई कंट्री से रिलेटेड है। ये कुछ और इंपॉर्टेंट लिख दिया मैंने आपके लिए, सहूलियत के लिए ये ठीक रहेगा। जैसे क्वाड, क्वाड क्या है, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, इसमें कौन कौन है, यूएस, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया।
आईएनएसटीसी में कौन कौन है? India, Iran, Afghanistan, Azerbaijan, Russia, Central Asia और यूरोप। ठीक है, फिर अश्गाबात जो एग्रीमेंट है, मल्टी मॉडल ये ट्रांसपोर्ट एग्रीमेंट हुआ था मेजरली सेंट्रल एशिया और पर्शियन गल्फ में ट्रांसपोर्टेशन के लिए। किसके किसके बीच में किया गया ये? Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Iran, India, Pakistan और ओमान। ठीक है, तो अश्गाबात एग्रीमेंट कब आया? ये 2016 से लागू है। डिपॉजिटरी स्टेट इसका है अश्गाबात, जो तुर्कमेनिस्तान में है। इंडिया भी इसका मेंबर है अश्गाबात का 2018 से। एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, यूनाइट अवेयर प्लेटफॉर्म, इंडिया ने ये यूएन के साथ कोलेब्रेशन करके एक टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म बनाया है पीस कीपर के लिए। ये लेटेस्ट में है इसलिए लिख दिया गया है। ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो यूएन की है, फ्रेस्का याद रखना ट्रिक, फ्रेस्का मतलब फ्रेंच, रशियन, ठीक है, इंग्लिश, स्पेनिश, चाइनीज और अरेबिक, ये छः छः ये लैंग्वेजेस हैं यूएन की। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबर होते हैं। कौन कौन से हैं वो? चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और यूनाइटेड स्टेट्स, पांच मेंबर हैं। अच्छा, ये जनवरी 2021 से भारत बना है नॉन परमानेंट मेंबर। देखिए पांच परमानेंट होते हैं, दस नॉन परमानेंट होते हैं, ठीक है, वो दो दो साल के लिए बनाए जाते हैं। तो जो नॉन परमानेंट मेंबर में भारत बना है अभी 2021 और 22 के लिए बना है, ठीक, और भारत आठवीं बार बना है, ये जरूर याद रखना, यही पूछ सकते हैं बस। और भारत जो प्रेसिडेंट का आ, मतलब सॉरी ये सिक्योरिटी काउंसिल का प्रेसिडेंट भी बनेगा मंथली, क्योंकि इनकी जो प्रेसिडेंट की कुर्सी है वो रोटेट होती रहती है जितने भी मेंबर होते हैं। तो भारत यूएनएससी का प्रेसिडेंट कब कब बनेगा? अगस्त 2021 में और दिसंबर 2022 में। ये यूनाइटेड नेशन इकोसोक, ये इसका फाउंडेशन कब हुआ? 1945 में, चौवन मेंबर है, न्यूयॉर्क जो है इसका headquarter है, ठीक है, और जिनेवा स्विट्जरलैंड भी headquarter. Food and agriculture organisation, ये एफएओ भी बोलते हैं, 1945 में बना, एक सौ सत्तानवे कंट्री है, headquarter है रोम में। ऑकस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पैक्ट है ये ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच में, ठीक है। फिर एक ग्लोबल मीथेन प्लेज, इसको ये किसका किसका इनिशिएटिव है? यूएस प्लस ईयू का इनिशिएटिव है ये, मीथेन इमिशन को कट करने के लिए। एक और चीज पूछ सकते हैं कि भैया इंडिया ने कौन सा रिजोल्यूशन यूएनएससी में पास किया था तालिबान के खिलाफ, तो ये कौन सा रिजोल्यूशन था? ये करंट अफेयर का पार्ट है, याद रखिएगा। ये रिजोल्यूशन 2593 यानी कि पच्चीस सौ तिरानवे। ये कुछ इंडियन इंस्टीट्यूट है जिनके headquarter आपको पता होने चाहिए। मवेशी प्रजनन संस्थान यानी कि कैटल ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट, इसका Hisar Haryana. National dairy research institute Karnal, Raman research institute Bengaluru, national aeronautical laboratory Bengaluru, Vallabhbhai Patel chest institute ये Delhi, national institute of urban affairs Delhi, central road research institute Delhi, Indian meteorological observatory Delhi, all India malaria research institute Delhi, Indian agriculture research institute Delhi, ठीक है। Central soil salinity research institute Karnal Haryana, centre for cultural resources and training Delhi, national institute for disaster management ये Delhi, central coconut research institute Kerala, central institute for cotton ये आपका नागपुर, ठीक है। सेंट्रल फ्यूल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये headquarter बस एक बार देख लीजिएगा, जरूरी होते हैं, कई बार आ जाते हैं डायरेक्टली सिर्फ headquarter. Central forest research institute आपका Dehradun, Indian institute of remote sensing Dehradun, Indian institute of petroleum Dehradun, Haffkine institute Mumbai, Indian cancer institute आपका रिसर्च इंस्टीट्यूट मुंबई, फिर आपका central institute of fisheries education Mumbai, Tata institute of fundamental research Mumbai, national botanical research institute Lucknow, industrial toxicology research institute Lucknow, central drug research institute Lucknow, national institute of occupation health ये अहमदाबाद, सेंट्रल पोटैटो आलू वाला कहाँ पे रिसर्च इंस्टीट्यूट है? शिमला में। शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट ये Coimbatore, Indian institute of sugar cane research ठीक है ये है लखनऊ में, नेशनल शुगर रिसर्च सेंटर ये कानपुर में है, national institute of ocean technology Chennai में, central eco chemical research institute ये है काराईकुंडी में। अब देखिए इतने सारे रटे तो नहीं जा सकते हैं, लेकिन एक बार देखना तो पड़ेगा क्योंकि आते हैं एग्जाम में, ठीक है। ये एक बार देख लीजिएगा, वहाँ याद आ गया तो बहुत बढ़िया। Central institute of Indian languages ये मैसूर में, central institute of virology Pune में, इंडियन लाख रिसर्च इंस्टीट्यूट रांची में है ये, central institute of psychiatry Ranchi में है ये, PGI medical institute and research Chandigarh में। इसका एक तरीका ये है कि सारे आप जो आप इंस्टीट्यूट बता रहे हैं ना, इनको एक बार गूगल करके देखिए, इनकी वेबसाइट पे जाके इनका मुख्यालय देखिए और जो है एक आधा आधा मिनट उस पर बिताइए तो थोड़ा याद रह सकता है। बाकी इसका कोई और वो नहीं है ट्रिक, क्योंकि इतने सारे हैं तो आ जाते हैं ये। Indian institute of chemical biology Kolkata, central jute technological research institute Kolkata, archaeological survey of India ये Kolkata, central glass and ceramic research institute Kolkata, national institute of homeopathy ये भी कलकत्ता, ठीक है। Satyajit Ray film and technical sorry television institute ये आपका कोलकाता में, national geophysics research institute Hyderabad, national institute of nutrition Hyderabad, national academy of construction ये भी Hyderabad, national institute of rural development Hyderabad, centre for molecular and cellular biology Hyderabad, high altitude research laboratory ये है गुलमर्ग, फिर आपका central building research institute Roorkee, central scientific instrument organisation ये आपका चंडीगढ़, फिर इसके बाद ये Central Rice Research Institute Cuttack, National Institute of Oceanography Panaji, Central Leather Research Institute आपका Chennai, Indian Institute of Pulses दालों का जो है ये भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान ये है कानपुर में। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ सिक्योरिटी ये मुंबई में, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर ये है आपका मानेसर में, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रॉपिकल वाला ट्रॉपिकल <coughs> मेट्रोलॉजी पुणे में, Central Institute of Road Transport Pune में, Film and Television Institute of India Pune, Indian Diamond Institute Surat, Surat में डायमंड वाला है, ध्यान रखना। कैटल बियरिंग ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट ये हिसार में, Indian Institute of Petroleum and Energy Visakhapatnam, Central Institute of Agriculture Engineering Bhopal, Indian Institute of Forest Management Bhopal. फिर Indian Institute of Soil Science Bhopal, Indian Institute of Spice Research Calicut, Central Sheep and Wool Research Institute ये Avikanagar, Central Institute of Fresh Water Aquaculture Bhubaneswar, National Institute of Water Sports Goa, National Institute of Animal Welfare Faridabad, National Power Training Institute Faridabad, Institute for Plasma Research Gandhinagar, Institute of Food Security Gurgaon, ठीक है। National Institute of Agriculture Marketing Jaipur, Netaji Subhash National Institute of Export Patiala, Central Electronics and Engineering Research Institute Pilani, Central Institute of Fisheries Nautical and Engineering Training ये Cochin, National Institute of Oceanography ये गोवा में भी है, कोची मुंबई विजाग में भी है। Central Salt and Marine Research Chemical Research Institute Bhavnagar, National Institute of Hydrology Roorkee में भी है और बेलगाम कर्नाटका में भी है। Central Research Institute for Dry Land Agriculture Hyderabad, All India Institute of Hygiene and Public Health ये Kolkata, Central Mine Planning and Design Institute ये आपका रांची में, फिर Central Food Technological Research Institute Mysore में, Central Institute of Plastic Engineering and Technology Chennai में, Central Institute of Brackish Water Aquaculture sorry Agriculture ये चेन्नई में, Central Leprosy Training and Research Institute ये है आपका तमिलनाडु में चिंगेलपट में, इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट ये आपका Izzat Nagar Bareilly, Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants Lucknow, Rajiv Gandhi National Institute of Intellectual Property Management Nagpur. फिर नीरी है ये नागपुर, भैया नीरी के लिए तो मैंने एक अलग से वीडियो ही बनाया था, नीरी को बहुत ध्यान से याद रखना, नीरी बहुत जरूरी है, बहुत बार पूछा गया है। एम्स दिल्ली, बताइए कितने एम्स हो गए इस समय, इस समय की पोजीशन बताइए जल्दी से, यूपी में कितने एम्स हो गए ये पता होना चाहिए आपको। National Institute of Mental Health and Neuroscience ये बेंगलुरु। ये नीरी को ध्यान रख लीजिए भैया, उन्नीस सौ अट्ठावन में बना था, इसके प्रेसिडेंट होते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ठीक है। और पहले इसको क्या बोलते थे, CFERI, Central Public Health Engineering Research Institute. NEERI Ministry of Science के अंडर में आता है।